दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे gas coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में, एंट्री लेवल्स, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन सेवन यूएसडी पर ट्रेड कर रहा है। बिटकॉइन में जो रिसेंटली डंप हुआ है, करेक्शन हुआ है, उसकी वजह से इस कॉइन ने अपना जो प्रीवियस लेवल है उसको लूज कर दिया है और अभी सेवन यूएसडी के अराउंड में इस कॉइन की प्राइस हमें देखने को मिल रही है। यहाँ पर एक अच्छी अपॉर्चुनिटी इस कॉइन के अंदर निकल के आ रही है। जो भी इस कॉइन में एंट्री देख रहे हैं उनके लिए बात करेंगे कौन सा आपके लिए बेस्ट एंट्री पॉइंट्स रहेंगे और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। दूसरा, जिन्होंने इस कॉइन को प्रीवियस ब्रेकआउट के टाइम पे ऊपर वाले लेवल पर बाई किया हुआ है उनका कब तक रिकवर होगा, कितने टाइम बाद इस कॉइन में मूवमेंट देखने को मिलेगा, ओवरऑल सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जा सके। चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजॉल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर की जाएंगी और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर डीएम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। करंटली कॉइन 7.07 पर ट्रेड कर रहा है। अभी जो आ, कल बिटकॉइन में सुबह के टाइम पे जो फ्लक्चुएशन देखने को मिली थी, वहाँ पर इस कॉइन ने 6.4 यूएसडी वाला लो बनाया था। अब अगर आप इस टाइप की फ्लक्चुएशंस को देखेंगे तो बिटकॉइन ने जब जब इस टाइप से फ्लक्चुएट किया है, जब जब बीटीसी ने ऊपर वाले लेवल से ड्रॉप लिया है, इस कॉइन ने नया लो बनाया है। अभी तक के अगर हम लोवेस्ट एरियाज की बात करें तो इससे पहले इस कॉइन ने यहाँ 7.4 वाला लो बनाया था, यहाँ 7.2 वाला लो बनाया था और यहाँ इसने खुद डंप लिया था जिसमें भी इस कॉइन ने 7.4 वाला लो बनाया था। हम आपको इस कॉइन में दिसंबर एंड से लेकर के नवंबर पूरा मंथ, दिसंबर में भी अभी तक रेगुलर बेसिस पर इस कॉइन से रिलेटेड अपडेटेड लेवल शेयर कर रहे हैं, टारगेट शेयर कर रहे हैं, क्या सिचुएशन होने वाली है, किस टाइप से मूव करेगा, सारी चीज़ें बैक टू बैक शेयर कर रहे हैं। यहाँ जब इस कॉइन ने मूव करना स्टार्ट किया था, जहाँ जहाँ पॉसिबिलिटी रही थी, जहाँ जहाँ अपॉर्चुनिटी रही, हमने आपको एंट्री शेयर की और मैक्सिमम जो लेवल हमारा था, जो टारगेट था, वो 20 से लेके 24 तक का इस कॉइन में था। वहाँ तक इस कॉइन ने हिट किया, हमने प्रॉफिट जनरेट किया प्रॉपर और सेफ लेवल पर और बहुत अच्छे प्रॉफिट के साथ एग्जिट हुए। देखिए, हम आपको बार-बार कहते हैं, आप कभी भी मार्केट के अंदर या किसी भी कॉइन के अंदर बॉटम लेवल पर कभी भी एंट्री नहीं ले सकते और ऐसे टॉप लेवल पर सेल नहीं कर सकते जहां कॉइन मैक्सिमम हिट करेगा। अब इस कॉइन ने 29 यूएसडी को हिट किया था। हमारा जो प्रेडिक्शन था, जो भी मोमेंटम, जो भी चीज़ें, जो टूल्स वगैरह शो कर रहे थे, उस बेसिस पर हमारा इसका 20 से लेकर 25 तक का प्राइस रेंज का टारगेट था। उसके बाद के चांसेस कम थे तो 29 तक गया और वहाँ से रिजेक्ट होकर के और बड़ा डंप लिया। यहाँ हमने एक बार आपको 5.5 यूएसडी के अराउंड में एंट्री शेयर की और एक बार यहाँ 10 यूएसडी के अराउंड में एंट्री शेयर की। दो लेवल्स हमारे पास थे जहाँ पर अपॉर्चुनिटी थी, जहाँ पर पॉसिबिलिटी थी कि यहाँ से ये कॉइन मूव करेगा। हमने यहाँ इसके बाद ऐसी कोई पॉसिबिलिटी नहीं थी जहाँ पर हमने एंट्री शेयर की और यहाँ भी एंट्री शेयर करके आपको इन लेवल्स पर एग्जिट करने के लिए सजेस्ट किया था। यहाँ प्रॉफिट बुक किया हमने, ऐसा नहीं कि ट्वेंटी यूएसडी पर आपको एंट्री शेयर किया, ट्वेंटी टू पर एंट्री शेयर की, ऐसे लेवल्स हम नहीं बताते। जहाँ तक पॉसिबिलिटी रहती है ऐसे ऐसे लेवल्स बताते जहाँ मैक्सिमम मूवमेंट के चांसेस हो। बीटीसी के साथ उस लेवल बीटीसी के साथ उस लेवल से थोड़ा बहुत फ्लक्चुएशन या थोड़ा बहुत मूवमेंट के चांसेस रहते हैं। जैसे ये कॉइन पिछले एक महीने से एट यूएसडी के अराउंड में स्टेबल है। यहाँ से हमने दो बार एंट्री भी इस कॉइन में ली और प्रॉफिट भी जनरेट किया। बीच में जो मूवमेंट हुए 9.2, 9.4 तक हमने प्रॉफिट जनरेट किया और हम इस लेवल पर ऑलमोस्ट इस कॉइन को 7.6, 7.8 डेली के अंदर सपोर्ट एरिया था जिसको इस कॉइन ने ऑलमोस्ट मेंटेन किया हुआ था, बहुत टाइम से मेंटेन किया हुआ था। लेकिन हमने हर वीडियो में बताया था कि इस कॉइन की पॉसिबिलिटी है सेवन यूएसडी तक जाने की और 6.8 तक भी जा सकता है। बीटीसी में कभी भी फ्लक्चुएशन होती है, जिस भी लेवल पर ये कॉइन रहेगा जितना बीटीसी ड्रॉप होगा उससे 2x से ज़्यादा का ड्रॉप इसके प्राइस में देखने को मिलेगा। ये कॉइन एट यूएसडी से ऊपर था, एट यूएसडी से जैसे ही बीटीसी ने ड्रॉप लिया इस कॉइन ने भी एट यूएसडी से ड्रॉप लिया, सिक्स पॉइंट फोर वाला लो बनाया। तो जिन्होंने सेवन यूएसडी की सेकंड बाइंग लगा के रखी थी, हर बार हमने बोला है कि एट यूएसडी के अराउंड में आपकी एक एंट्री हो जाएगी, एट यूएसडी या उससे नीचे, और सेकंड एंट्री आपको सेवन पर लगा के रखनी, वो बहुत सेफ रहेगी। सेवन पॉइंट फाइव पर भी बताया था, लेकिन आपको कोशिश करनी कि सेवन यूएसडी की बाई लिमिट आप लगा कर रखें। दोनों लेवल्स आपको आपने ग्रैब किए। अब जो मैक्सिमम लेवल था इसका, इस कॉइन ने हिट कर दिया है और जब तक कोई भी कॉइन अपना मैक्सिमम बॉटम लेवल हिट नहीं करता है तब तक उसमें बहुत ज़्यादा मूव नहीं होता है। अब सेवन यूएसडी वाला जो लेवल है इस कॉइन के लिए वो वीकली में एक अच्छा सपोर्ट एरिया, डेली के अंदर 6.8 अब इस कॉइन के लिए सपोर्ट एरिया, जिसका मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में भी बताया था कि 6.8 इसको सपोर्ट एरिया है 7.8 के बाद में, और ये वहाँ तक ड्रॉप कर सकता है, उससे थोड़ा बहुत नीचे भी फ्लक्चुएट कर सकता है अगर बीटीसी में बड़ा डंप या बड़ा ड्रॉप एक किसी भी लेवल से, ये नहीं कि 38 से ही हो, ये नहीं कि 35 से ही हो या 42 से, जिस भी लेवल से बीटीसी ड्रॉप होगा ये कॉइन उस लेवल से ड्रॉप होगा, यानी या ये कॉइन वहाँ जहाँ भी ट्रेड कर रहा होगा वहाँ से इसमें ड्रॉप देखने को मिलेगा। प्रीवियस जितने भी gas coin के वीडियो आप देख सकते हैं, बहुत सारे लोग हमें फॉलो कर रहे हैं। तो जिन्होंने बाई किया हुआ, देखिए ये से सेवन यूएसडी वाला लेवल या सेवन पॉइंट फाइव ये बहुत ज़्यादा रिस्की लेवल नहीं है। स्पोर्ट के अंदर आपके पोर्टफोलियो में फाइव टू टेन परसेंट का लॉस बहुत ज़्यादा नहीं होता, वो भी इस सिचुएशन में जब बीटीसी थोड़ा सा डगमगा रहा हो, बीटीसी थोड़ा सा अनस्टेबल हो, बीटीसी में करेक्शन देखने को मिल रहा हो उस सिचुएशन में। बाकी बीटीसी मूव करेगा वापस आपका जो बाइंग लेवल है उसके अराउंड प्राइस चली जाएगी। अब हमने प्रीवियस वीडियो में भी बताया था, एट्थ ऑफ नवंबर का हमारा प्रीवियस वीडियो, उससे पहले के जितने भी वीडियो है किसमें ब्रेकआउट कब होगा? सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि बाइक जो कर रहे हैं वो कर रहे हैं, बहुत कम लोग हैं जो बाई कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा लोग हैं जो इसमें रिकवरी का वेट कर रहे हैं। किसी ने ten U S T, twelve U S T, fifteen, eighteen, twenty, twenty two, twenty five तक इस कॉइन को बाई किया हुआ है। उनके लिए हमने पहले भी बताया है कि दिसंबर मंथ के अंदर इस कॉइन में बहुत ज़्यादा मूवमेंट के चांसेस नहीं है, यानी कि दिसंबर एंड या उसके बाद पॉसिबिलिटी रहेगी कि ये कॉइन थोड़ा बहुत मूव करेगा। उसके लिए दो सिचुएशन जो है वो इम्पोर्टेंट है। पहला ये कि जब तक ये कॉइन 9.5 से ऊपर वीकली क्लोजिंग नहीं करता है, क्योंकि 9.5 यूएसडी वाला लेवल या 9.4 यूएसडी वाला लेवल जो है वो वीकली के अंदर इस कॉइन को रेजिस्टेंस एरिया है। अब जैसे ही उससे ऊपर क्लोज करेगा वो सपोर्ट बन जाएगा। तो जब तक उससे ऊपर वीकली क्लोजिंग नहीं करता और 9.2 से ऊपर डेली क्लोजिंग नहीं करता, ये दोनों जब तक नहीं होगा तब तक बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं होगा। अभी ये कॉइन ड्रॉप हो गया, सेवन यूएसडी पर आ गया, जो कि सेवन यूएसडी वीकली के अंदर सपोर्ट एरिया था, उससे भी नीचे ट्रेड कर रहा है। तो अभी वीकली क्लोजिंग तो हालांकि हो गई है, वो 7.9 से ऊपर हुई है। तो यहाँ से अभी भी वो जो मैंने आपको बताया था प्रीवियसली कि दिसंबर में बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं होगा, वो ऑलमोस्ट कंफर्म भी हो गया है। आपको भी थोड़ा बहुत चीज़ें समझ आ गई होगी कि दिसंबर तक तो कोई मूवमेंट नहीं होगा, दिसंबर एंड तक। उसके बाद फिर नॉर्मल मूव होगा और जब तक 9.5 से ऊपर वीकली क्लोजिंग नहीं करेगा तब तक बड़ा ब्रेकआउट नहीं होगा, मतलब 40-50% का, 30% का एक बड़ा मूवमेंट, और वो तभी होगा जब 9.5 से ऊपर वीकली क्लोजिंग करेगा। उससे ऊपर वीकली क्लोजिंग होती है फिर वहाँ से मूव करके एक आध ब्रेकआउट जिसमें 13-14 तक चला जाएगा। तो इनकी टेन यूएसडी की बाइंग है उनको ऑलमोस्ट 1 मंथ वेट करना पड़ सकता है, जिनकी उससे ऊपर की बाइंग है उनका उससे थोड़ा बहुत 2 मंथ या 3 मंथ 15 तक, अ, जिनकी बाइंग है उनको 2 मंथ वेट करना पड़ सकता है, उससे ऊपर वालों को और भी ज़्यादा टाइम वेट करना पड़ सकता है। बीच में कोई बड़ा, बड़ा ब्रेकआउट हो जाता है जिसमें आप रिकवर हो सकते हैं, तो सेल लिमिट आपको लगा के रखनी है अपनी बाइंग प्राइस पर। इसके अलावा अ, अभी भी इस कॉइन में पॉसिबिलिटी है, एक अच्छा लेवल है, एंट्री ले सकते हैं। Seven U S T, seven point two, seven point five तक अच्छे लेवल्स हैं। दो पार्ट में बाई करना है, जहां भी बाई करें, यानी कि अभी अगर आप सेवन यू एस टी पर बाई करते हो तो सेकंड आपको six point five, six point six का राउंड बाई करना है। पहले भी बताया हुआ है सेफ लेवल सेवन U S T, seven point five वाले लेवल से ही है और उससे ऊपर जिनकी बाइंग है उनको बहुत ज़्यादा वेट करना पड़ेगा। और यहाँ से हमने बाइक सजेस्ट किया हुआ आपको eight U S T, seven U S T हम बता रहे हैं, लेकिन वो सेफ लेवल है, बहुत ज़्यादा उससे आपको बहुत ज़्यादा परेशानी नहीं होगी। मेरे पोर्टफोलियो में कुछ ऐसे कॉइन्स हैं जो फाइव टू एट पर एट परसेंट अभी करंट सिचुएशन में डंप के अंदर है, तो ये इस टाइप के सिचुएशन होती है स्पोर्ट के अंदर। इसके अलावा जो भी नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें। वहाँ पर आपको proper guidance, proper strategy share की जाएगी, चैट एक्सेस रहेगा, क्रिप्टो क्वेरीज रिजॉल्व की जाएगी, सिग्नल शेयर की जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर DM करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर बायो सेल, खुद के रिस्क, खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.